Hello everyone, this is Prachi Gupta and I welcome you all. Postman API testing tool series में आज हम समझेंगे कि किस तरीके से Jenkins में हम Newman रिपोर्ट Generate करते हैं और उनको हम पब्लिश करते हैं। इस सीरीज के पहले की वीडियोस अगर आपने नहीं देखे हैं तो उन्हें जरूर देखें और मुझे सपोर्ट करने के लिए चैनल को subscribe करें और वीडियो को एंड तक देखें। आइए शुरू करते हैं आज का सेशन। तो Jenkins में newman रिपोर्ट को Generate करने के लिए सबसे पहले हमें ओपन करना है Jenkins एप्लीकेशन। तो ये मैंने क्रोम ब्राउजर ओपन कर लिया है और यहाँ पे मैं एंटर कर रही हूँ path H T T P localhost 8080 and enter, और ये Jenkins एप्लीकेशन ब्राउजर में ओपन हो गया। Jenkins क्या होता है, किस तरीके से Jenkins में CI/CD किया जाता है, continuous integration, continuous delivery, Jenkins हम कैसे इंस्टॉल करते हैं, कैसे कॉन्फ़िगर करते हैं, Jenkins में हम Postman कलेक्शंस को हम कैसे एग्जीक्यूट करते हैं newman कमांड यूज करके, ये सारी चीज़ें हमने लास्ट वीडियो में हमने कवर कर ली है। अब आज के सेशन में हमने रिपोर्ट Generate करना है Jenkins में। तो रिपोर्ट Generate करके उस रिपोर्ट को हम पब्लिश भी करेंगे। तो हम C L I JUnit report generate करेंगे, हम H T M L basic report generate करेंगे, H T M L advance report generate करेंगे और इन सारे रिपोर्ट्स को हम पब्लिश भी करेंगे। इन सबको हम प्रैक्टिकली करके देखेंगे। तो Jenkins में Newman रिपोर्ट Generate करने के लिए हम ये आइटम ही ले लेते हैं। ये Postman कलेक्शंस, ये जॉब जो है, ये आइटम जो है, ये हमने प्रीवियस सेशन में हमने क्रिएट किया था। ठीक है, ये हमने प्रीवियस सेशन में क्रिएट किया था कि किस तरीके से Jenkins में हम Postman कलेक्शंस को एग्जीक्यूट करते हैं उसको समझने के लिए। तो हम आज के सेशन में भी हम इसी, इसी जॉब को हम ले लेते हैं, इसी का हम रिपोर्ट Generate करेंगे, newman रिपोर्ट हम इसी जॉब का Generate करेंगे। तो मैंने इस पे क्लिक किया, हमें इसको कॉन्फ़िगर करना है। तो इस पे मैं करती हूँ क्लिक और यहाँ पे ये है कॉन्फ़िगर का ऑप्शन और इसमें नीचे के सेक्शन में हम जाएंगे ना तो यहाँ पे है बिल्ड स्टेप्स। अब ये वाला जो कमांड है हमने लास्ट टाइम लिया, राइट किया था कलेक्शन के जेसन फाइल को एग्जीक्यूट करने के लिए, कलेक्शन को एग्जीक्यूट करने के लिए। तो हमने क्या किया था, जो कलेक्शन था Postman में, ये देखिए यहाँ पे ये Postman है ना, इसमें माई कलेक्शन वन का हमने जेसन फाइल क्रिएट किया था एक्सपोर्ट करके इसको, और ये जेसन फाइल हमने डेस्कटॉप पर ही क्रिएट किया था, इसको एक्सपोर्ट किया था और हमने डेस्कटॉप पे जेसन फाइल हमने क्रिएट किया था my collection one dot postman underscore collection के नाम से। मैं अभी इसे कैंसिल कर रही हूँ क्योंकि ऑलरेडी ये जेसन फाइल अवेलेबल है। और इस, इस कलेक्शन में जो गेट रिक्वेस्ट है ये ग्लोबल वेरिएबल यूज कर रहा था, तो रिक्वेस्ट को एग्जीक्यूट करने के लिए हमें ये ग्लोबल वेरिएबल भी चाहिए था, तो इस ग्लोबल वेरिएबल का भी जेसन फाइल हमने Generate किया था। तो ग्लोबल वेरिएबल का जेसन फाइल Generate करने के लिए एनवायरनमेंट लुकअप है ना, इस पे हमने क्लिक किया था, फिर यहाँ पे ये एडिट पे क्लिक किया था ग्लोबल वेरिएबल्स के लिए और यहाँ से हमने एक्सपोर्ट कर लिया था डेस्कटॉप पे ही। ठीक है, डेस्कटॉप पे ही workspace dot postman underscore global के नाम से हमने ग्लोबल वेरिएबल्स की भी जेसन फाइल हमने Generate कर ली थी। तो यहाँ पे वही राइट किया है हमने, newman कमांड हमने यूज किया है, फिर रन, newman रन और ये जो है ये पूरा है कलेक्शन के जेसन फाइल का पाथ, उसके बाद हाइफन जी ग्लोबल वेरिएबल्स के लिए, और फिर उसके बाद ये ग्लोबल वेरिएबल्स के जेसन फाइल का पाथ, सॉरी फिर ये हाइफन जी के बाद ये ग्लोबल वेरिएबल्स के जेसन फाइल का पाथ, ठीक है। और अभी हमें क्या करना है, हमें रिपोर्ट भी जनरेट करना है इसमें। तो रिपोर्ट के लिए हम क्या करेंगे, तो यहाँ पे एक स्पेस देने के बाद हमें ये कमांड राइट करना है, हाइफन हाइफन रिपोर्टर्स। अब चूंकि हम यहाँ पे C L I J unit report generate कर रहे हैं, C L I J unit report generate कर रहे हैं, तो यहाँ पे C L I comma J unit. अब यहाँ पे आप ध्यान दीजिएगा, हाइफन हाइफन रिपोर्टर्स के बाद यहाँ पे ये वन स्पेस है, ठीक है, यहाँ पे एक स्पेस है, उसके बाद C L I comma J unit, ठीक है। इसके बाद एक स्पेस देने के बाद, जे यूनिट के बाद यहाँ पे एक स्पेस देने के बाद ये ये जो यहाँ पे राइट किया है हमने, ये पूरा पाथ है कि रिपोर्ट कहाँ जनरेट होगी, ठीक है। ये पाथ है जहां पे रिपोर्ट जनरेट होगी, ये पाथ देना जरूरी है। अगर हम ये पाथ नहीं देंगे ना तो ये डिफॉल्ट कहीं भी जाके जनरेट हो जाएगी, ठीक है। तो ये पाथ हमें देना जरूरी है। तो अभी हमारा रिपोर्ट जनरेट करने का ये जो कमांड है ये हमारा हो गया है कंप्लीट। अब हमें इसको बिल्ड करना है, एग्जीक्यूट करना है। अब हम इसको कर लेते हैं सेव। सेव करने के बाद हम इसको बिल्ड करेंगे, तो इसको मैंने कर लिया सेव। अब हमें बिल्ड करना है, तो बिल्ड करने के लिए देखिए ऑप्शन है ना बिल्ड नाउ, हमें इस पे क्लिक करना है। तो जैसे हम इसे बिल्ड करेंगे तो जो नया वाला बिल्ड होगा वो यहाँ पे डिस्प्ले हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पे परमा लिंक के नीचे ये यहाँ पे डिस्प्ले हो जाएगा अभी का करंट बिल्ड। तो मैं इस पे क्लिक कर देती हूँ बिल्ड नाउ पे, और एक बार चलते हैं डैशबोर्ड पे, और देखिए यहाँ पे ये मूव कर रहा है ना, तो इसका मतलब है कि ये बिल्ड हो रहा है। ये टिक के आगे यहाँ पे ग्रीन टिक के पास ये मूव मूव कर रहा है ना, ये इसका मतलब है इन प्रोग्रेस है बिल्ड। इसके कंसोल पे चलते हैं, एक बार देखते हैं क्या एक्टिविटी हो रही है कंसोल विंडो में। ये है इसका console output. I think build हो गया है कंप्लीट, क्योंकि यहाँ पे टिक आ गया है सक्सेस का, और ये है इसका कंसोल आउटपुट। तो कंसोल पे यहाँ पे कोई एरर नहीं है, इसीलिए यहाँ पे फिनिश्ड के आगे यहाँ पे सक्सेस आ गया है। अगर कोई भी असर्शन एरर होता, कोई भी हमारा टेस्ट स्क्रिप्ट अगर फेल हुआ होता किसी भी रिक्वेस्ट में, किसी भी एचटीटीपी रिक्वेस्ट में कोई भी स्क्रिप्ट अगर हमारा फेल हुआ होता, तो यहाँ पे ये सक्सेस सक्सेस का मैसेज नहीं आता, ये सक्सेस का मैसेज यहाँ पे नहीं आता और हमें ये ग्रीन टिक भी नहीं मिलता। अभी चूंकि ये बिल्ड सक्सेसफुल हो गया है हमारा, तो इसीलिए यहाँ पे ग्रीन टिक मिला है और हमारा देखिए यहाँ भी ग्रीन टिक हो गया है, ठीक है। वापस चलते हैं हम कंसोल विंडो में।
ये रहा हमारा लास्ट बिल, इस पर क्लिक किया और यहाँ पे ये रहा कंसोल आउटपुट। अब हमें रिपोर्ट को व्यू करना है, ठीक है। ये तो हमने कंसोल पे देख लिया, ठीक है। अब हमें क्या करना है, हमें रिपोर्ट देखना है, जो हमने अभी C L I J unit report generate किया है, हमें उसको देखना है। तो उसको कैसे देखेंगे, तो उसको देखने के लिए हमें जाना है वर्क स्पेस में। तो चलते हैं वर्क स्पेस में। तो वर्क स्पेस में जाने के लिए यहाँ पे डैशबोर्ड, Postman कलेक्शन और ये रहा वर्क स्पेस, ठीक है। इस पे मैंने क्लिक किया। अब यहाँ देखिए हमने पाथ क्या दिया था, वर्क स्पेस के अंदर रिपोर्ट फोल्डर के अंदर हमारी जो रिपोर्ट है एक्सएमएल फाइल वो Generate हुई होगी। तो ये देखिए वर्क स्पेस के अंदर रिपोर्ट फोल्डर है, मैंने इस पे क्लिक किया और ये रही हमारी report file newman report dot XML. यही नाम दिया था ना हमने, एक बार चेक कर लेते हैं। ये देखिए कॉन्फ़िगर में गए हम और यहाँ पे वर्कस्पेस के अंदर रिपोर्ट फोल्डर, रिपोर्ट फोल्डर के अंदर newman report dot XML, ठीक है। इसी नाम, यही पाथ दिया था ना हमने, तो वहीं पे Generate हुई है हमारी फाइल। Postman कलेक्शन वर्कस्पेस, उसके अंदर ये रिपोर्ट और रिपोर्ट के अंदर newman report dot XML, ठीक है। अब हमें इसको डाउनलोड करना है तो इसको हम यहाँ से डाउनलोड कर लेते हैं और ये हमारा डाउनलोड फोल्डर में डाउनलोड होगा। तो इसको अब देखिए अगर हमें इस रिपोर्ट को यहाँ पे व्यू करना है ना तो वो भी कर सकते हैं, ठीक है। इस पे मैं क्लिक करूंगी तो जो एक्सएमएल कोड है ना, जो रॉ कोड है वो यहाँ पे ओपन हो जाएगा। ये देखिए ये जो कोड है ना ये पूरा रॉ कोड है। अब Jenkins क्या करेगा, इस रॉ कोड को, इस एक्सएमएल कोड को यूज करेगा ग्राफिकली प्रेजेंट करने के लिए रिपोर्ट के फॉर्म में, ठीक है। इसी को हम कहते हैं पब्लिशिंग द रिपोर्ट। Jenkins क्या करेगा, ये जो एक्सएमएल कोड आपको दिख रहा है ना, ये पूरा का पूरा, ये जो ये पूरा रॉ कोड है, Jenkins इसको कन्वर्ट कर देगा ग्राफिकल डेटा फॉर्म, डेटा में, ठीक है। तो इसको हम कहते हैं पब्लिशिंग द रिपोर्ट, ठीक है। अभी मैं इसको क्लोज कर देती हूँ। अच्छा ये तो Jenkins क्लोज हो गया, मैं वापस ओपन करती हूँ, ठीक है। तो अब रिपोर्ट को पब्लिश कैसे करना है ये देखते हैं। तो उसके लिए हमें वापस कॉन्फ़िगर करना है। तो हमने अपने आइटम पे क्लिक किया और फिर हम चलते हैं कॉन्फ़िगर में, और इस सेक्शन में कॉन्फ़िगर सेक्शन में यहाँ पे पोस्ट बिल्ड एक्शन है, ठीक है। अब रिपोर्ट्स हमेशा ना बिल्ड करने के बाद ही पब्लिश होती हैं, ठीक है ना, क्योंकि हम बिल्ड करेंगे तभी एक्सएमएल फाइल Generate होगी और फिर उसी एक्सएमएल फाइल को यूज करके Jenkins रिपोर्ट पब्लिश करता है। तो यहाँ पे कॉन्फ़िगर के बाद यहाँ पे जो पोस्ट बिल्ड एक्शन है ना, हमें इस पे क्लिक करना है।
और यहाँ पे ऐड पोस्ट बिल्ड एक्शन और यहाँ पे ये देखिए publish JUnit test result report. ठीक है, हमें इसको सेलेक्ट करना है, publish JUnit test result report. सबसे पहले कॉन्फ़िगर पे गए, उसके बाद पोस्ट बिल्ड एक्शन पे गए, फिर पोस्ट बिल्ड एक्शन में यहाँ पे ऐड पोस्ट बिल्ड एक्शन को हम क्लिक करेंगे तो यहाँ पे हमें ऑप्शन मिलेगा publish JUnit test result report, हमें इस पे क्लिक करना है। अब इस पे क्लिक करने के बाद हमें ये वाला बॉक्स मिलेगा। अब यहाँ पे हमें मेंशन करना है एक्सएमएल फाइल को, जो हमारी एक्सएमएल फाइल है ना जो अभी Generate हुई है, हमें वो यहाँ पे मेंशन करना है। तो यहाँ पे हम राइट कर देते हैं, हमारे वर्क स्पेस जो है वो हमारा रूट है। ठीक है, जो हमारा वर्क स्पेस है वो हमारा रूट है। अब रूट में वर्क स्पेस के अंदर हमारा क्या है, रिपोर्ट फोल्डर है, R E P O R T report folder, और रिपोर्ट फोल्डर के अंदर है हमारी रिपोर्ट। ठीक है, यही है, यही था ना, पहले था हमारा वर्क स्पेस। यहाँ पे भी एक बार फिर से ओपन कर लेते हैं। यहाँ पे वर्क स्पेस और वर्क स्पेस के अंदर रिपोर्ट फोल्डर और रिपोर्ट फोल्डर के अंदर newman report dot X M L. ठीक है, तो ये वाला पाथ हमें देना है। वर्क स्पेस के अंदर रिपोर्ट फोल्डर, फिर उसके बाद newman report dot X M L. ठीक है, अब इसको हम कर लेते हैं save and apply, that's it, इतना ही हमें देना है, सेव। और अब हमें एक बार फिर से इसको बिल्ड करना होगा, तो यहाँ पे मैंने क्लिक कर दिया बिल्ड नाउ पे और ये आई थिंक बिल्ड हो गया कंप्लीट और ये रहा लास्ट बिल्ड। ठीक है, ये रहा लास्ट बिल्ड। अब यहाँ पे ये देखिए, ये है लेटेस्ट टेस्ट रिजल्ट। ठीक है, यहाँ पे आ रहा है नो फेलियर, हम इस पे क्लिक करते हैं। अभी चूंकि हमारा कोई भी टेस्ट फेल नहीं हुआ है, उसमें कोई भी एपीआई टेस्ट फेल नहीं हुआ उस कलेक्शन में, इसलिए यहाँ पे नो फेलियर आ रहा है। तो इस पे क्लिक करके देखते हैं। अब ये देखिए, जो हमने एक्सएमएल फाइल में जो हमने रॉ कोड देखा था, एक्सएमएल कोड देखा था, उसमें तो हमें कुछ समझ में नहीं आ रहा था। अभी यहाँ पे हमें सब कुछ अच्छे से समझ आएगा। ये है टेस्ट रिजल्ट और ये कितने टेस्ट एग्जीक्यूट हुए, कितना पास हुआ, सब कुछ आपको यहीं पे मिल जाएगा। अब इसमें कौन कौन से टेस्ट एग्जीक्यूट हुए अगर आपको वो देखना है तो हम यहाँ पे रूट्स पे क्लिक करेंगे। रूट पे, इस पे मैंने क्लिक किया। ठीक है, तो हमने एक कलेक्शन एग्जीक्यूट किया था माई कलेक्शन वन, तो इस पे चलते हैं। माई कलेक्शन वन पे क्लिक किया। अब माई कलेक्शन वन में जो हमारा टेस्ट था स्टेटस कोड इज 201, क्योंकि उसमें हमने एक ही टेस्ट राइट किया था ना, माई कलेक्शन वन में हमने एक ही टेस्ट राइट किया था, हमने एक ही टेस्ट स्क्रिप्ट राइट किया था ना।
हाँ पोस्ट रिक्वेस्ट में हमने राइट किया था, एक राइट किया था ना test test script status code is two zero one. तो देखिए यहाँ पे वही आ रहा है, ये जो हमने स्क्रिप्ट राइट किया था टेस्ट का नाम आ गया, स्टेटस कोड इज 201 और वो हमारा पास हो गया। अगर हम यहाँ पे और भी अगर हम टेस्ट राइट करेंगे, फॉर एग्जांपल एक और हम टेस्ट राइट कर लेते हैं, हम गेट रिक्वेस्ट में राइट कर लेते हैं, ठीक है। यहाँ पे हम एक टेस्ट राइट कर लेते हैं, तो हम स्निपेट से ही ऐड कर लेते हैं एक टेस्ट, स्टेटस कोड का ही ऐड कर लेते हैं। स्टेटस कोड इज 200, तो जब गेट रिक्वेस्ट हमारा एग्जीक्यूट होगा तो हमें स्टेटस कोड 200 ही मिलेगा, ठीक है। तो यहाँ पे हमने राइट कर दिया स्टेटस कोड इज 200, ये हो गया हमारा टेस्ट का नाम और ये हमारा हो गया असर्शन पॉइंट। तो जैसे हमें स्टेटस कोड 200 मिलेगा हमारा ये असर्शन पॉइंट पास हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पे ये हमारा हाँ टेस्ट हमारा जो है वो पास हो जाएगा, ठीक है। तो अब हम इसको रिफ्रेश कर लेते हैं कलेक्शन की जेसन फाइल को। ये जो माई कलेक्शन वन की जो हमने जेसन फाइल क्रिएट की थी ना डेस्कटॉप पे, उसको हम रिफ्रेश कर लेते हैं क्योंकि अभी हमने यहाँ पे मॉडिफिकेशन किया है ना, इसलिए। तो उसको रिफ्रेश करने के लिए हम इसको फिर से एक्सपोर्ट करेंगे। तो थ्री डॉट्स यहाँ पे आप देख रहे हैं ना, इस पर मैंने क्लिक किया, मैं एक बार इसको यहाँ पे सेव भी कर लेती हूँ। इस पर मैंने क्लिक किया और यहाँ पे नीचे के सेक्शन में है एक्सपोर्ट का ऑप्शन, एक्सपोर्ट, एक्सपोर्ट और डेस्कटॉप पे, ठीक है, ओवरराइट कर देते हैं फाइल को my collection one dot postman underscore collection. तो पहले जिस नाम से हमने जेसन फाइल क्रिएट की थी Postman की, इस कलेक्शन की, उसी नाम से हम फिर से क्रिएट कर लेते हैं। तो मैंने सेव पे क्लिक कर दिया। Do you want to replace it? Yes, ठीक है। अब हमने इसको रिप्लेस कर दिया। अब हम ऐसा करते हैं, फिर से हम Jenkins में इसको बिल्ड करते हैं। तो अब क्या होगा, अब फ्रेश जेसन फाइल मिलेगी, उसमें हमारे पास दो टेस्ट केसेस हैं और फिर से हम देखेंगे कि यहाँ पे हमारे कितने टेस्ट अपीयर होते हैं, कितने टेस्ट हमारे यहाँ पे डिस्प्ले होते हैं। एक गेट रिक्वेस्ट में है और एक पोस्ट रिक्वेस्ट में है, है ना। एक गेट रिक्वेस्ट में हो गया, ये हमारा एक स्क्रिप्ट हो गया, दूसरा हो गया पोस्ट रिक्वेस्ट में, ये हमारा टेस्ट स्क्रिप्ट हो गया। तो हम इसको फिर से बिल्ड करते हैं। तो इसको बिल्ड करने के लिए यहाँ पे ये हम गए अपने Postman कलेक्शन में, अपने जॉब में, और यहाँ पे बिल्ड नाउ पे क्लिक किया और आई थिंक हमारा बिल्ड हो गया है। इसको हम कर लेते हैं रिफ्रेश और चलते हैं लेटेस्ट टेस्ट रिजल्ट में। ठीक है, अभी भी कोई फेलियर नहीं है, नो फेलियर। और हम चलते हैं, अभी देखिए यहाँ पे दो टेस्ट थे ना, तो ये काउंट यहाँ पे इंक्रीज हो गया। पहले यहाँ पे वन आ रहा था ना, पहले यहाँ पे वन आ रहा था, अभी हमने एक और टेस्ट स्क्रिप्ट ऐड किया ना, तो ये काउंट यहाँ पे टू हो गया। ठीक है, अब हम चलते हैं देखने के लिए कि कौन कौन से टेस्ट हैं। रूट माई कलेक्शन वन, अब देखिए यहाँ पे दो टेस्ट हमने ऐड किए ना, दोनों यहाँ पे आ गए और दोनों ही हमारे पास हो गए हैं। ठीक है ना।
ठीक है, हमने उस पर क्लिक किया तो देखिए यहाँ पे ये डिटेल में आ गया। My collection one dot status code is two hundred और जो रिक्वेस्ट का नाम है वो भी यहाँ पे आ गया गेट रिक्वेस्ट। ठीक है, और कितना टाइम लगा वो भी यहाँ पे आ गया। ठीक है, कितना टाइम लगा वो भी यहाँ पे आ गया। अब इसकी हिस्ट्री भी यहाँ पे ऐसे देख सकते हो। तो वापस चलते हैं कलेक्शन में। अब हम ऐसा करते हैं, एक टेस्ट को हम फेल करके देखते हैं। तो उसके लिए हम वापस चलते हैं Postman में और यहाँ पर हम एक टेस्ट को फेल कर देते हैं। ठीक है, तो हम फोर्सफुली गेट रिक्वेस्ट में जो हमने यहाँ पे स्क्रिप्ट राइट किया है ना, इसी में हम इसको कर देते हैं 201, क्योंकि हमें पता है हमें 200 हमें 200 मिलेगा और यहाँ पे हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं 201, तो टेस्ट हमारा फेल हो जाएगा। इसको कर दिया सेव और इस कलेक्शन को हम फिर से कर लेते हैं एक्सपोर्ट, जिससे कि हमारा कलेक्शन रिफ्रेश हो जाए। और डेस्कटॉप पे सेव कर लिया और पुराने वाले कलेक्शन को हमने रिप्लेस कर दिया। अब वापस चलते हैं Jenkins में और फिर से इसको बिल्ड करते हैं। बिल्ड नाउ, बिल्ड हिस्ट्री में देख लेते हैं, यहाँ से भी हम देख सकते हैं। देखिए तो पहले जो कलेक्शंस थे ना वो सारे हमारे पास हो रहे थे, तो यहाँ पे ना बिल्ड हिस्ट्री में ये ग्रीन कलर से आ रहा था। अभी हमारा कलेक्शन फेल हो गया है ना, तो ये सिक्सटीन्थ कलेक्शन हमारा ये फेल हो गया है, इससे यहाँ पे रेड दिख रहा है। ठीक है, तो आप चाहो तो यहाँ से भी क्लिक करके जा सकते हो। ठीक है, यहाँ से भी आप जा सकते हो देखने के लिए। और इसका हमें टेस्ट रिजल्ट देखना है तो यहाँ पे ये है टेस्ट रिजल्ट, मैंने इस पे क्लिक किया तो ये देखिए पहले डिफरेंट आ रहा था ना, पहले ये पूरा ब्लू आ रहा था, अब ये देखो आधा रेड है और आधा ब्लू है। और ये टोटल टेस्ट, टोटल दो टेस्ट है और इसमें से एक फेल हो गया है। ठीक है, अब हमें देखना है ना, ये देखिए यहाँ पे जो टेस्ट फेल हुआ है ना उसका ये है डिटेल, और जो पूरे सारे के सारे टेस्ट है, जो दो टेस्ट हमारे उसको देखना है तो हम रूट पे क्लिक करेंगे, और हमें सिर्फ फेल टेस्ट को देखना है तो हम इस पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे सिर्फ फेल टेस्ट का आपको डिटेल मिलेगा, नाम मिलेगा। तो फेल टेस्ट का देख लेते हैं, इसमें मैंने क्लिक किया तो my collection one dot status code is two hundred from get request, इसी को हमने फेल किया था ना, failing for the past one build since, ये पूरी डिटेल आ रही है कि ये कब से फेल हो रहा है। ठीक है, ये कितना पुराना फेलियर है, वो वो डेटा भी आपको यहाँ पे दिख जाएगा। और जो एरर मैसेज है ना, असर्शन एरर मैसेज, वो भी आपको यहाँ पे मिलेगा। Expected response to have status code 201 but got 200। तो एक्सएमएल फाइल से तो ये सारी इन्फॉर्मेशन हमारे लिए बहुत मुश्किल थी निकालना, हमें समझ में भी नहीं आता कुछ, डिटेल्स मिलती भी नहीं। तो इस तरीके से हम जब रिपोर्ट को पब्लिश करते हैं तो ये सारा हमें ग्राफिकल व्यू मिल जाता है टेस्ट रिजल्ट का, तो काफी कन्वीनियंट होता है। अभी तुम्हारे पास सिर्फ दो ही रिक्वेस्ट है, रियल टाइम में क्या होता है मल्टीपल रिक्वेस्ट होते हैं, बहुत सारे कई सारे रिक्वेस्ट होते हैं, तो इसको बिल्ड करने में, रिपोर्ट वगैरह प्रिपेयर होने में टाइम लगता है।
तो इस तरीके से अगर मैनेज रिपोर्ट मिल जाए, ग्राफिकल रिपोर्ट मिल जाए, इजी टू अंडरस्टैंड रिपोर्ट मिल जाए, तो टीम मेंबर्स के साथ share करना इजी हो जाता है, स्टेक होल्डर्स के साथ share करना इजी हो जाता है, कम्युनिकेट करना इजी हो जाता है। तो इस तरीके से Jenkins में हम newman report generate करते हैं। इसमें ना एक चीज और है, मैं आपको दिखाती हूँ। वापस चलते हैं टेस्ट रिजल्ट्स में, सॉरी बिल्ड्स में, नहीं यहाँ भी नहीं है, ये इधर है Postman कलेक्शंस में। तो ये देखिए डैशबोर्ड पे गए हम, फिर ये Postman कलेक्शंस हमारा जो जॉब था उसमें गए, और यहाँ पे ये देखिए ये है टेस्ट रिजल्ट ट्रेंड। अभी ये क्या है, तो जब हमारे पास मल्टीपल बिल्ड्स हो जाएंगे ना, अभी हमारे पास काफी सारे बिल्ड्स हो गए, ये फोर्टीन्थ बिल्ड है, ये फिफ्टींथ बिल्ड है, ये सिक्सटीन सिक्सटींथ बिल्ड है, तो ये ना अलग अलग बिल्ड्स का ना ये बिहेवियर दिखाता है। कहने का मतलब ये है कि ये हमने जितने भी बिल्ड्स किए, यहाँ पे आपको तीन बिल्ड्स का बिहेवियर दिखा रहा है, ठीक है। तो किस तरीके से जो हमारा ग्राफ है टेस्ट का वो किस तरीके से चल रहा है ये वो बताता है। ये पूरा ग्राफ ही है ना, ये टेस्ट रिजल्ट ट्रेंड ये ग्राफ है। अभी फोर्टीन्थ बिल्ड में बताया गया, देखिए एक पास हुआ, skip zero, failed zero. Fifteenth build में क्या था, pass two, skip zero, failed zero. अब सिक्सटीन्थ बिल्ड में देखिए यहाँ पे रेड हो गया ना, तो रेड है मतलब यहाँ पे फेलियर है, तो पास एक हुआ, फेल एक हुआ। तो यहाँ पे हमें ट्रेंड मिल रहा है ना, एक बिल्ड से दूसरे बिल्ड में हमारे टेस्ट केसेस के पास होने का, फेल होने का क्या ट्रेंड है। तो जब मल्टीपल बिल्ड्स होंगे ना तो आपको ये टेस्ट रिजल्ट का आपको ट्रेंड मिलेगा। अभी हम एक और बिल्ड करते हैं, यहाँ पे, यहाँ पे मैंने किया बिल्ड नाउ. अब इसको रिफ्रेश करना होगा हमें, एक बार मैं इसको रिफ्रेश कर लेती हूँ। तो ये देखिए अब हमारे पास सेवनटीन्थ बिल्ड भी आ गया, सेवनटीन्थ बिल्ड भी आ गया ना, फोर्टीन, फिफ्टीन, सिक्सटीन। अभी सिक्सटीन्थ और सेवनटीन्थ बिल्ड में कोई चेंज नहीं था, इसलिए यहाँ पे सब कुछ सेम लग रहा है। अब हम यहाँ पे अगर कुछ चेंज कर देंगे ना, फॉर एग्जाम्पल अगर हम Postman कलेक्शन में चलते हैं, uh, हाँ Postman कलेक्शन में चलते हैं और यहाँ पे हम एक और टेस्ट ऐड कर देते हैं, ठीक है। पुट रिक्वेस्ट में भी हम एक टेस्ट ऐड कर देते हैं। ये मैंने कंट्रोल सी कर लिया। अब चलते हैं पुट रिक्वेस्ट में, और पुट रिक्वेस्ट में भी यहाँ पे ये टेस्ट स्क्रिप्ट और यहाँ मैंने एक टेस्ट और ऐड कर दिया, ठीक है। यह है पुट रिक्वेस्ट का, मैं यहाँ पे डिस्क्रिप्शन में भी डाल देती हूँ put put request, status code is 200। अभी पुट रिक्वेस्ट में हमें क्या स्टेटस कोड मिलेगा, एक बार इसको एग्जीक्यूट करके देख लें। हम डेटा को अपडेट कर रहे हैं ना, तो हमें 200 मिलना चाहिए। ये देखिए 200 मिलना चाहिए ना, तो हम डेटा को क्योंकि अपडेट कर रहे हैं तो हमें मिल, मिलना मिलेगा 200 और हम यहाँ पे हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं 201, तो यहाँ पे क्या होगा, टेस्ट हमारा फेल हो जाएगा। तो यहाँ पे अब अलग अलग कॉम्बिनेशंस आप रख के जब करेंगे ना, कभी किसी टेस्ट को फेल करके किसी को पास करके, तो आपको ना उस ग्राफ का जो ट्रेंड है टेस्ट का, हर बिल्ड का, तो वो आपको पता चलेगा। तो यहाँ पे मैं क्या करती हूँ, मैं इसको पास कर देती हूँ, तो मैं यहाँ पे कर देती हूँ 200, तो हमें 200 ही मिलेगा। और यहाँ पे हम असर्शन में भी हमने यहाँ पे एक्सपेक्ट किया है 200, तो एक्चुअल और एक्सपेक्टेड हमारा दोनों मैच हो जाएगा। तो मैं इसको कर देती हूँ सेव और कर देते हैं डेस्कटॉप पे कलेक्शन को अपडेट।
जो जेसन फाइल है ना उसको अपडेट कर देते हैं, क्योंकि हमने अभी चेंजेस किए हैं इस कलेक्शन में। तो एक्सपोर्ट कर दिया और ये रहा, चलो ठीक है इसी नाम से कर लेते हैं, रिप्लेस हो जाएगा। यस, ठीक है। अब हमारी डेस्कटॉप पे जो कलेक्शन की जेसन फाइल थी वो हो गई है रिप्लेस। अब हम फिर से इस बिल्ड को एग्जीक्यूट करते हैं। तो मैंने कर दिया बिल्ड नाउ और इसको कर देते हैं रिफ्रेश। एक बार फिर से एग्जीक्यूट करते हैं, ये देखिए रिफ्रेश फिर से कर लिया हमने, तो ये एटीन्थ बिल्ड भी यहाँ पे आ गया। तो आपको दिख रहा है ना यहाँ पे ये पास टू फेल्ड वन, तो आपको दिख रहा है किस तरीके से रिजल्ट का हमारा ट्रेंड चल रहा है। तो इस तरीके से आप जब हमारे पास मल्टीपल बिल्ड्स हो जाएंगे ना, तो आपके जो अलग-अलग बिल्ड्स हैं उसके रिजल्ट का आप ट्रेंड भी देख सकते हो। टेस्ट रिजल्ट ट्रेंड में यहाँ पे आपको जब भी आप डैशबोर्ड पे जाएंगे और यहाँ पे Postman कलेक्शन इस पे क्लिक करेंगे ना, तो यहीं पे आपको दिख जाएगा रिजल्ट ट्रेंड। तो I hope आप लोगों को समझ आया होगा कि किस तरीके से हम रिजल्ट ट्रेंड हम देखते हैं। पर ये आपको तभी मिलेगा, आपको बिहेवियर तभी मिलेगा जब आपके पास मल्टीपल बिल्ड्स होंगे, ठीक है। जब आपके पास मल्टीपल बिल्ड्स होंगे ना, एक बिल्ड में आपको पता नहीं चलेगा, आपके पास मल्टीपल बिल्ड्स होंगे तभी आपको यहाँ पे इसका बिहेवियर समझ में आएगा। अब हम नेक्स्ट समझते हैं। अभी तो हमने ये समझ लिया कि Jenkins में हम सीएलआई और जे यूनिट रिपोर्ट कैसे Generate करते हैं और कैसे उसको हम पब्लिश करते हैं, ठीक है। अभी तक हमने यही किया था, हमने एक्सएमएल फाइल Generate हुई थी, फिर हमने उसको पब्लिश किया था, यही किया था ना। अब हम एचटीएमएल रिपोर्ट को कैसे पब्लिश करेंगे Jenkins में, हम ये समझते हैं। तो इसको समझने के लिए एचटीएमएल रिपोर्ट को पब्लिश करने के लिए Jenkins में हमें चाहिए होगा एक प्लगइन, ठीक। तो ये प्लगइन क्या होता है, तो ये प्लगइन सॉफ्टवेयर कंपोनेंट है जो कुछ स्पेसिफिक फीचर ऐड करेगा Jenkins सॉफ्टवेयर में। प्लगइन्स क्या होते हैं, ये सॉफ्टवेयर कंपोनेंट्स होते हैं जो किसी दूसरे सॉफ्टवेयर में स्पेसिफिक फीचर्स ऐड करते हैं। तो उसी तरीके से हम प्लगइन यूज करेंगे एचटीएमएल रिपोर्ट्स को पब्लिश करने के लिए। तो क्या होगा, जब हम प्लगइन इंस्टॉल करेंगे Jenkins एप्लीकेशन में तो वो स्पेसिफिक फीचर ऐड कर देगा Jenkins एप्लीकेशन में, जिसको यूज करके हम एचटीएमएल रिपोर्ट्स हम पब्लिश कर पाएंगे Jenkins सॉफ्टवेयर में। तो एचटीएमएल रिपोर्ट्स को पब्लिश करने के लिए हमें एचटीएमएल पब्लिशर प्लगइन चाहिए। तो वो कैसे हम इंस्टॉल करेंगे ये समझते हैं। तो उसके लिए हम चलते हैं डैशबोर्ड में और यहाँ पे ये देखिए मैनेज Jenkins, हमें इस पे क्लिक करना है, ठीक है। और यहाँ पे फिर मैनेज प्लगइन्स। अब यहाँ पे आपको ये ऑप्शंस दिख रहे हैं ना, updates, available plugins, install plugins, advance settings. तो इन सब में हमें क्लिक करना है अवेलेबल प्लगइन्स पे और यहाँ पे हम सर्च करते हैं एचटीएमएल पब्लिशर। ये देखिए जैसे ही मैंने टाइप करना शुरू किया अपने आप यहाँ पे सजेशंस में आ गया एचटीएमएल पब्लिशर। तो मैंने इस पे कर दिया क्लिक, ठीक है। और उसके बाद मैं यहाँ पे download now and install after restart, install without restart, तो मैं इस पे क्लिक कर देती हूँ इंस्टॉल विदाउट रीस्टार्ट पे। अब यहाँ देखिए डाउनलोड इन प्रोग्रेस और यहाँ पे पेंडिंग आ रहा है ना, तो जैसे ही ये पूरा कंप्लीट हो जाएगा तो ये पेंडिंग चला जाएगा और यहाँ पे सक्सेस आ जाएगा पेंडिंग की जगह। ये देखिए आ गया ना सक्सेस, तो हमारा जो इंस्टॉलेशन है वो हो गया है कंप्लीट। अब हमें रिपोर्ट को पब्लिश करना है, तो पब्लिश हम कैसे करते हैं रिपोर्ट को? अभी भी हमने एक्सएमएल फाइल जो Generate हुई थी जे यूनिट और सीएलआई की, हमने उसको पब्लिश किया था। ठीक उसी तरीके से हम एचटीएमएल रिपोर्ट्स भी पब्लिश करेंगे। तो एक बार करके देख लेते हैं तो आपको और भी ज्यादा क्लियर हो जाएगा। तो हम चलते हैं डैशबोर्ड में और यहाँ पे Postman कलेक्शन हमें इसको करना है कॉन्फ़िगर। यहाँ कॉन्फ़िगर पे क्लिक कर दिया और यहाँ पे चलते हैं हम बिल्ड स्टेप्स में, यहाँ नीचे के सेक्शन में बिल्ड स्टेप्स में। अब यहाँ पे हमें कमांड राइट करना है, newman कमांड कलेक्शन को रन करने का, HTML report generate करने का, ठीक है। और उसके बाद फिर हम पब्लिश करेंगे। पब्लिश हम यूज करेंगे पोस्ट बिल्ड एक्शन को यूज करके, ठीक है। तो यहाँ पे पहले तो हम कमांड राइट करते हैं HTML report generate का, कलेक्शन को रन करने का और HTML report generate करने का। तो यहाँ पे ये newman रन ये तो ऐसे ही रहेगा और ये जो जेसन फाइल का हमने जो यहाँ पाथ दिया है ये भी ऐसे ही रहेगा। ये हाइफन जी हमने ग्लोबल्स के लिए दिया है ये भी ऐसे ही रहेगा और ये ग्लोबल वेरिएबल्स का जो जेसन फाइल का पाथ है वो भी ऐसे ही रहेगा। ये रिपोर्टर्स भी ऐसे ही रहेगा, ठीक है। अब रिपोर्टर्स के आगे हमें कौन से टाइप का हमें रिपोर्ट Generate करना है वो हमें लिखना है। तो यहाँ पे जो हमने राइट किया हुआ है, हमने सीएलआई और जे यूनिट के लिए राइट किया है, ठीक है ना। यहाँ पे हमने जो राइट किया है हमने सीएलआई और जे यूनिट के लिए राइट किया है। अब इसी में हम आगे ऐड कर देते हैं एचटीएमएल रिपोर्ट को भी, ठीक है। यहीं पे हम आगे ऐड कर देते हैं एचटीएमएल रिपोर्ट को भी। तो उसके लिए यहाँ पे ये जो हमने यहाँ पे हाइफन रिपोर्टर राइट किया है, इसके बाद इतना तो हमारा जे यूनिट का जे यूनिट का हो गया। अब इसके आगे ही मैं यहाँ पे ऐड कर रही हूँ एचटीएमएल रिपोर्ट का भी। तो अब इसके आगे हमें ऐड करना है ना, तो मैं यहाँ पे एक स्पेस दे देती हूँ और हाइफन हाइफन रिपोर्ट, या फिर मैं यहीं से कॉपी कर लेती हूँ, ठीक है। इसी इसी में चेंजेस कर देंगे। ये मैंने इतना कॉपी कर लिया और मैं इसको यहाँ पे पेस्ट कर देती हूँ। सॉरी, ठीक से कॉपी नहीं हुआ, मैं फिर से कॉपी करती हूँ।
कंट्रोल सी और इसको कर देते हैं डिलीट। यहाँ एक स्पेस देने के बाद कंट्रोल we. अब यहाँ पे हमें जे यूनिट की जगह हमें एच टी एम एल राइट करना है, एच टी एम एल, क्योंकि हम यहाँ H T M L report generate करेंगे। और यहाँ पे रिपोर्ट फोल्डर में हमें यहाँ पे फाइल का नाम भी चेंज करना है, तो newman रिपोर्ट, और यहाँ पे मैं कर देती हूँ एच टी एम एल और यहाँ पे एक्सटेंशन में भी एच टी एम एल। ठीक है, दैट्स इट। अब क्या होगा, अब ये वाली रिपोर्ट तो जनरेट होगी होगी, इसके साथ साथ ये एच टी एम एल रिपोर्ट भी जनरेट होगी। ठीक है, अब इसके बाद हमें इसको पब्लिश करना है। जो रिपोर्ट जनरेट होगी एच टी एम एल रिपोर्ट, ये हमें पब्लिश करना है। तो पब्लिश करने के लिए मैंने आप लोगों को बताया था ना, वो बिल्ड होने के बाद होता है। तो उसके लिए यहाँ पे post build action, post build action में हम चलेंगे और यहाँ पे पब्लिश करने का ऑप्शन आएगा। जब हम यहाँ पे क्लिक करेंगे ना तो यहाँ पे पब्लिश करने का ऑप्शन आएगा। एक सेकंड मैं इसको करती हूँ क्लोज, और यहाँ पे देखिए मैंने यहाँ पे क्लिक किया पोस्ट बिल्ड एक्शन में, और ये देखिए यहाँ पे आ रहा है ना पब्लिश एच टी एम एल रिपोर्ट्स, मैं इस पे क्लिक कर देती हूँ और यहाँ पे हमें करना है ऐड रिपोर्ट, और यहाँ हमें देना है H T M L directory to archive. तो हमारी डायरेक्टरी का नाम है रिपोर्ट्स, और यहाँ पे आप अपनी पसंद का रिपोर्ट का नाम दे सकते हैं। मैं दे देती हूँ माय रिपोर्ट, newman रिपोर्ट दे दिया मैंने यहाँ पे इसका नाम। ठीक है, यहाँ पे पेज का टाइटल कुछ देना है आपको तो आप दे सकते हैं, ये ऑप्शनल है। और रिपोर्ट का टाइटल आपको यहाँ पे जो देना है वो दे सकते हैं। मैंने यहाँ पे इसको डिफॉल्ट ही रहने दिया है। ठीक है, अब इसके बाद हम इसको कर देते हैं सेव एंड अप्लाई। अब जब हम बिल्ड करेंगे ना, अब इसके बाद हमें क्या करना है, हमें फिर से इसको बिल्ड करना है। ठीक है, इसको हमें फिर से बिल्ड करना है। तो यहाँ पे हम बिल्ड कर देते हैं और बिल्ड करने के बाद हम इसको कर लेंगे रिफ्रेश। तो ये हमारा बिल्ड कंप्लीट हो गया, ये नाइनटीन्थ बिल्ड भी यहाँ पे आ गया। ठीक है ना, ये नाइनटीन्थ बिल्ड भी यहाँ पे आ गया। और अब हम चलते हैं वर्क स्पेस में रिपोर्ट चेक करने के लिए। ठीक है, और हमने यहाँ पे क्लिक किया रिपोर्ट पे, और यहाँ पे सिर्फ एक ही रिपोर्ट हमें दिख रही है। आई थिंक हमने वहाँ पे जो डायरेक्टरी का नाम दिया है ना वो हमने गलत दिया है। एक बार फिर से चलते हैं कॉन्फ़िगर में, सॉरी कॉन्फ़िगर में चलना है फिर से हमें, कॉन्फ़िगर, इसके आगे यहाँ पे ये आएगा रिपोर्ट, रिपोर्ट्स नहीं आएगा। सेव एंड अप्लाई, फिर से करते हैं बिल्ड। बिल्ड कर दिया हमने और इसको कर दिया मैंने रिफ्रेश, और वापस से चलते हैं वर्क स्पेस में रिपोर्ट देखने के लिए। ये देखिए H T M L report generate हुई है ना, ये रही, यहीं पे दिख रहा है, यहाँ से भी हम इसको ओपन कर सकते हैं।
और यहाँ पे फिर से कुछ प्रॉब्लम लग रही है, एक बार फिर से कॉन्फ़िगरेशन चेक करते हैं इसका। newman रन कमांड दे दिया हमने, जेसन फाइल दे दिया, ये सब तो सही है। Hyphen hyphen reporters C L I comma J unit. अच्छा यहाँ पर ना C L I J unit के साथ साथ हम एच टी एम एल भी Generate कर रहे हैं ना, तो रिपोर्टर्स का जो टाइप है ना यहाँ पे एक एच टी एम एल भी आएगा, ठीक है। कॉमा लगा के यहाँ पे एच टी एम एल भी हमें ऐड करना है। उसके बाद इनके रिपोर्टर्स हमें यहाँ पे मेंशन करने हैं, ठीक है। तो यहाँ पे हमने एच टी एम एल मिस कर दिया था, आई थिंक इसी की वजह से वो एरर आ रहा था। और एक बार आगे रिपोर्टर का नाम भी चेक कर लेते हैं। ये रिपोर्टर का, ये जे यूनिट का हो गया और ये हो गया एच टी एम एल का, ठीक है। अब यहाँ पे जो हमने ये नाम रखा है ना रिपोर्ट का, ये जो पाथ हमने यहाँ पे ये दिया है, यही पाथ हमें आगे भी देना है। तो आई थिंक हमने सेम ही रखा होगा, एक बार चेक कर लेते हैं। newman report H T M L, अच्छा ये दोनों नाम अलग अलग हो गए ना। यहाँ पे हमने दिया है newman report dot H T M L और यहाँ पे हमने अंडरस्कोर एच टी एम एल भी ऐड कर दिया है। तो ऐसा करते हैं हम यहाँ भी underscore H T M L add कर देते हैं ताकि दोनों नाम सेम हो जाएं, ठीक है। अब आई थिंक हमारा ये हो गया है कंप्लीट। डायरेक्टरी तो हमने ये पहले ही सही कर दी थी। रिपोर्ट का टाइटल हमने दे दिया एच टी एम एल रिपोर्ट और इसको कर देते हैं सेव और फिर से एक बार इसको हम करते हैं बिल्ड। इसको कर लिया हमने रिफ्रेश और अब क्लिक करते हैं रिपोर्ट पे। ये देखिए अब ये सही हो गया। ये रही हमारी रिपोर्ट, newman रिपोर्ट। ये हमारी बेसिक रिपोर्ट है। कलेक्शन का नाम आ गया, टाइम, डेट, ये सब कुछ आ गया यहाँ पे। वर्जन आ गया newman का, जो आइटरेशंस थे वो आ गए यहाँ पे। जो हमारे टेस्ट स्क्रिप्ट्स है ना, तीन टेस्ट स्क्रिप्ट हमने राइट किए है ना यहाँ पे। गेट में हमने राइट किया है, पोस्ट में हमने राइट किया है, पुट में और हमने राइट किया है, तीनों में हमने राइट किया ना तीन टेस्ट स्क्रिप्ट। तो यहाँ पे भी आ रहा है ना टेस्ट स्क्रिप्ट थ्री, असर्शन भी तीन हमने ऐड किए हैं। तो ये सारी डिटेल आपको यहाँ पे मिल जाएगी रिपोर्ट में, ठीक है। तो Jenkins से ही हमने रिपोर्ट को पब्लिश कर लिया एच टी एम एल में, ठीक है। तो आई होप आप लोगों को समझ आ गया होगा। तो ये सारा बिल्कुल अच्छे से यहाँ पे ग्राफिकल फॉर्म में आपको ये सारा डेटा आपको मिल जाएगा आपके टेस्ट का। टेस्ट एग्जीक्यूशन का जो रिजल्ट है आपको यहाँ पे बिल्कुल अरेंज करके बिल्कुल ग्राफिकल फॉर्म में अच्छे से आपको यहाँ पे मिल जाएगा।
तो आई होप आप लोगों को समझ आ गया होगा कि किस तरीके से हम Jenkins में HTML report को हम पब्लिश करते हैं। लेकिन अभी हमने बेसिक रिपोर्ट Generate किया है। अब हमें अगर ऐसे एडवांस रिपोर्ट Generate करना हो HTML extra use करके, तो वो कैसे करेंगे वो भी देख लेते हैं। तो उसके लिए हम वापस चलते हैं कॉन्फ़िगरेशन में और यहाँ पे बिल्ड स्टेप्स में जहाँ पे हम कमांड राइट करते हैं ना, यहाँ पे, तो यहीं पे हमें मॉडिफिकेशंस करने हैं। तो ये तो रही हमारी कलेक्शन की जेसन फाइल, ये एज इट इज रहेगी। ये रही हमारी ग्लोबल की जेसन फाइल, ये भी एज इट इज रहेगी। ये हाइफन रिपोर्टर्स ये भी ऐसा ही रहेगा। C L I J unit ये भी ऐसा ही रहेगा। अब इसके आगे से हमें थोड़े से चेंजेस करने हैं। तो ये देखिए अभी HTML की जगह क्या आ जाएगा, HTML extra आ जाएगा, क्योंकि HTML extra वाली रिपोर्ट हमें Generate करनी है ना, ये एडवांस रिपोर्टिंग के लिए होती है जहां हमें डैशबोर्ड वाली रिपोर्ट मिलती है, ठीक है। तो यहाँ पे हम एक चेंज कर देते हैं HTML extra, HTML extra, ठीक है। अब इसके बाद क्या करना है, अभी हाइफन रिपोर्टर ये भी ऐसे ही रहेगा क्योंकि ये हमारा हो गया जे यूनिट के लिए रिपोर्टर। और उसके बाद जो पहले हम HTML reporter use कर रहे थे उसकी जगह हमें HTML extra use करना है, ठीक है। उसकी जगह हमें HTML extra use करना है एडवांस रिपोर्टिंग के लिए। तो यहाँ पे ये तो आ गया जे यूनिट का। अब यहाँ पे हमें सिर्फ चेंज करना है HTML extra, ठीक है। और यहाँ पर मैं नाम चेंज कर देती हूँ रिपोर्ट का, newman report HTML extra, ठीक है, दैट्स इट। अब जो नाम हमने यहाँ पे रखा है ना, वही नाम हमें आगे जब इसको हम पब्लिश करेंगे ना तो हमें यूज करना है रिपोर्ट नेम में यहाँ पे, ठीक है। यहाँ पे सेम यही नाम हमें यूज करना है। ये मैंने यहाँ पे दे दिया सेम नाम और इसको हम कर देते हैं सेव। अब यहाँ पे अगर आपको रिपोर्ट का टाइटल चेंज करना है, मैं कर देती हूँ HTML advance report, HTML advance report, ठीक है। इसको हम कर देते हैं सेव और इसको करते हैं फिर से एक बार बिल्ड। बिल्ड करने के बाद इसको कर लेते हैं रिफ्रेश और ये देखिए ये आ गया हमारा HTML advance report। Title हमने चेंज किया था ना, तो ये चेंज टाइटल आ गया। अब इस पे करते हैं क्लिक रिपोर्ट को ओपन करने के लिए। तो ये रहा हमारा HTML advance report extra वाला, ये देख रहे हैं आप। समरी पे देखना है तो ये आ गया समरी। अभी यहाँ पे काफी अजीब सा ओपन हुआ है, टोटल रिक्वेस्ट। एक बार ऐसा करते हैं इसको हम डाउनलोड कर लेते हैं, ठीक है। एक बार इसको हम डाउनलोड कर लेते हैं, इसके जिप फाइल है ना, इसको हम डाउनलोड कर लेते हैं और इसको हम करते हैं ओपन, शो इन फोल्डर। यहाँ पे इसको कर लेते हैं एक्सट्रैक्ट।
एक्सट्रैक्ट ऑल, एक्सट्रैक्ट कर लिया हमने इसको। अब चलते हैं इसमें, और ये ओपन हो गया HTML extra report। अभी देखिए यहाँ पे सब कुछ कितना प्रॉपरली नजर आ रहा है। ये सब कुछ यहाँ पे डैशबोर्ड फॉर्म में अरेंज्ड है। जितनी भी इंफॉर्मेशन है टेस्ट एग्जीक्यूशन से रिलेटेड वो सारी इंफॉर्मेशन यहाँ पे डैशबोर्ड के फॉर्म में है। यहाँ पे थीम है, लाइट एंड डार्क थीम, आपको जो चाहिए आप वो सेलेक्ट कर सकते हो। यहाँ पे सबसे पहले है समरी, जहाँ पे आपको जितने आइटरेशंस थे, total assertions, total fail test, total skip test, सबका डेटा आपको यहाँ पे मिल जाएगा, सारी इन्फॉर्मेशन आपको यहाँ पे मिल जाएगी। ये तो ये इस, इस तरह की रिपोर्ट कितनी अट्रैक्टिव लगती है, काफी ऑर्गेनाइज लगती है, अरेंज लगती है, मैनेज्ड रिपोर्ट लगती है। अगर ऐसी कोई रिपोर्ट हमें मिल जाए तो कम्युनिकेशन कितना ईजी हो जाएगा टीम मेंबर्स के साथ और स्टेक होल्डर्स के साथ। अब यहाँ पे देखिए ये फर्स्ट टोटल आइटरेशंस थे, फर्स्ट फाइल के इन्फॉर्मेशन आ गया, टाइमिंग एंड डेटा में टोटल ड्यूरेशन आ गया। यहाँ पे देखिए पूरी समरी आ गई रिपोर्ट की, कितने रिक्वेस्ट एग्जीक्यूट हुए, कितने प्री रिक्वेस्ट रिक्वेस्ट स्क्रिप्ट थे, कितने टेस्ट स्क्रिप्ट थे, असर्शंस कितने थे, स्किप टेस्ट कितने थे, सारी इन्फॉर्मेशन यहाँ पे आ गई। चलते हैं नेक्स्ट टैब में। तो ये समरी टैब तो हमने देख लिया। अब इसके बाद है टोटल रिक्वेस्ट टैब। अब यहाँ पे देखिए जितने भी टोटल रिक्वेस्ट एग्जीक्यूट हुए हैं ना, वो सारा रिक्वेस्ट आपको यहाँ पे डिस्प्ले हो रहा है। अभी ये आइटरेशन वन गेट रिक्वेस्ट, ये फर्स्ट आइटरेशन हो सकता है कि हमने जो टेस्ट एग्जीक्यूशन किया उसमें मल्टीपल आइटरेशन हो, तो अभी चूंकि हमने फर्स्ट आइटरेशन ही किया है, एक ही आइटरेशन था हमारे एग्जीक्यूशन में, तो ये एक फर्स्ट आइटरेशन का ये डेटा डिटेल यहाँ पे दिखा रहा है। तो आइटरेशन वन में जो गेट रिक्वेस्ट है वो फेल हो गया है, इसीलिए ये जो यहाँ पे रेड कलर का दिख रहा है ना, इसलिए ये रेड दिख रहा है गेट रिक्वेस्ट के साथ। और बाकी तीनों जो रिक्वेस्ट है ये तीनों पास हो गए हैं, तो ये यहाँ पे ग्रीन कलर में दिख रहा है, इसका जो बैकग्राउंड है ना वो ग्रीन कलर का दिख रहा है। अभी जो फेल हुआ है उसको देख लेते हैं। तो ये देखिए रिक्वेस्ट मेथड क्या था वो आ गया यहाँ पे गेट रिक्वेस्ट का, रिक्वेस्ट URL क्या था वो आ गया, रिस्पॉन्स कोड आ गया। नीचे एक सेक्शन में चलते हैं, रिक्वेस्ट हेडर आ गया, रिस्पॉन्स हेडर आ गया, रिस्पॉन्स बॉडी भी हमें यहाँ पे मिल गया। अगर आपको रिस्पॉन्स बॉडी को कॉपी करना है तो कॉपी करने का भी यहाँ पे ऑप्शन गिवन है। तो जो एडवांस रिपोर्ट है ना, ये HTML extra report, ये काफी अट्रैक्टिव रिपोर्ट है। इसी तरीके से अगर आप अब अब चूंकि ये वाला टेस्ट हमारा फेल हुआ था ना, तो जो टेस्ट फेलियर का रीजन था देखिए यहाँ पे वो भी आ जाएगा कि कौन सा टेस्ट स्क्रिप्ट फेल हुआ, उस स्क्रिप्ट का नाम क्या था। तो जो टेस्ट केस था हमारा टेस्ट स्क्रिप्ट, उसका हमने जो डिस्क्रिप्शन दिया था वो हमने दिया था स्टेटस कोड इज 200। ये देखिए हमने दिया था ना स्टेटस कोड इज 200। ये गेट रिक्वेस्ट में जो हमारा ये टेस्ट स्क्रिप्ट है उसका जो डिस्क्रिप्शन है, जो नाम है टेस्ट का, वो हमने दिया है स्टेटस कोड इज 200। तो यहाँ पे ना वही यहाँ पे डिस्प्ले हो रहा है, स्टेटस कोड इज 200, और जो असर्शन एरर है वो भी यहाँ पे डिस्प्ले हो रहा है। अब इस तरीके से अगर आपको जो हमारे बाकी के रिक्वेस्ट है, पोस्ट रिक्वेस्ट, पुट रिक्वेस्ट, जिसका भी आपको देखना है बस उस पर क्लिक करेंगे, उसकी सारी इंफॉर्मेशन एग्जीक्यूशन में क्या क्या हुआ है वो सारा आपको यहाँ पे मिल जाएगा। ठीक है, आप चलिए नेक्स्ट टैब में देखते हैं। उसके बाद है यहाँ पे फेल टेस्ट। अब अगर कोई टेस्ट फेल हुआ है तो जो भी टेस्ट फेल है उनको एक अलग टैब में यहाँ पे ग्रुप किया गया है। तो ये फेल टेस्ट पे क्लिक करते हैं, हमारा सिर्फ एक ही टेस्ट फेल हुआ है और वो था गेट रिक्वेस्ट, जो हमने अभी भी पहले भी देख लिया, और क्यों फेल हुआ है, क्या मैसेज आया है, वो सब यहाँ पे दिख रहा है। ठीक है, अभी कोई टेस्ट स्किप नहीं हुआ है, इसीलिए यहाँ पे ये स्किप टेस्ट में यहाँ पे जीरो आ रहा है। तो इस तरीके से H T M L advance report हम Generate कर सकते हैं H T M L extra H T M L extra reporter use करके। तो I hope आप लोगों को समझ आ गया होगा कि किस तरीके से हम Jenkins में newman रिपोर्ट हम Generate करते हैं और newman रिपोर्ट को हम पब्लिश करते हैं। तो आज के सेशन में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में नए टॉपिक के साथ। अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा share करें, चैनल को subscribe करें और bell icon दबाना ना भूलें। Thanks for watching.